फ्रेंड्स, लग रहा है ना बहुत ही क्रिस्पी है नाश्ता, बहुत ही झटपट बनता है। तो चलिए बनाना शुरू करते हैं। तो देखिए फ्रेंड्स, इस नाश्ते को बनाने के लिए हमने आटा ले लिया है। ये हमारा गुथा हुआ आटा बच गया था तो हमने सोचा कि इससे आप लोगों के साथ नाश्ता शेयर करते हैं। तो नाश्ते आटे को सबसे पहले निकाल करके हमने बाउल में रख लिया है। अगर आपने मतलब कि ज़्यादा टाइम से फ्रिज में आटा रखा हुआ है तो उससे मतलब उसको थोड़ी देर निकाल करके नॉर्मल टेम्परेचर पे नॉर्मल कर लीजिएगा। हमने ज़्यादा टाइम के लिए नहीं रखा था, रोटी बनाया था, उससे ये मतलब कि कुछ देर पहले ही उसके बाद ये आटे को हमने यूज़ किया। आप चाहें तो मतलब नॉर्मल आटे को भी ले करके उससे नाश्ते को बना सकते हैं। सबसे पहले देखिए हमने इस आटे में अजवाइन को क्रश करके ऐड कर दिया है, हाथों से अच्छे से क्रश कर लिया। क्रश करने से क्या है फ्रेंड्स ना कि अजवाइन का फ्लेवर अच्छे से ऐड हो जाता है आटे में। और आटे को में अजवाइन ऐड करने के बाद यहाँ पे देखिए हमने ले ली है कसूरी मेथी। कसूरी मेथी ऑप्शनल है, अगर आपके पास है तो ऐड करिए, वरना स्किप कर सकते हैं। इसको ऐड करने से क्या है ना फ्रेंड्स के नाश्ते का टेस्ट बहुत ही अच्छा आता है। तो कसूरी कसूरी मेथी को भी देखिए हमने यहाँ पे क्रश करके अच्छे से ऐड कर दिया है। क्रश करके ही डालिएगा, बगैर क्रश कर किए मत डालिए। और यहाँ पे देखिए हमने सफ़ेद तिल ले लिया है। आप चाहें तो सफ़ेद तेल, ब्राउन वाला तेल, जो आपके पास तेल हो वो तेल यहाँ पे यहाँ पे यूज़ कर सकते हैं। और अब इसके बाद यहाँ पे हम ऐड कर देंगे नमक। नमक अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग ऐड करिएगा, कितना कम ज़्यादा मात्रा में आप ये नाश्ता बना रहे हैं उस हिसाब से नमक ऐड करिएगा। और हमने देखिए यहाँ पे नमक ऐड कर दिया है और नमक ऐड कर देने के बाद इसमें हमें और क्या ऐड करना है, आप लोग वीडियो को पूरा देखिएगा फ्रेंड्स और बगैर स्किप किए हुए देखिएगा, जिससे कि आपकी भी रेसिपी परफेक्ट तरीके से बने। और अब यहाँ पे देखिए हमने ऐड कर दिया है थोड़ा सा काश्मीरी लाल मिर्च पाउडर। काश्मीरी लाल मिर्च पाउडर सिर्फ कलर के लिए डालते हैं, इससे तीखापन नहीं आता है, हल्का चटपटा हो जाता है। और अब इसके बाद यहाँ पे देखिए हमने ले लिया है ये मैगी मसाला। ऑप्शनल है, अगर आपको ऐड करना है तो ऐड करिए, वरना स्किप कर सकते हैं। अब यहाँ पे देखिए हमने चीज़ ले लिया है और चीज़ के टुकड़ों को हमने देखिए लिया है और इसके बाद चीज़ के टुकड़ों को यहाँ पे हम अच्छे से कद्दूकस करके डाल देंगे। कद्दूकस करके ही डालिएगा, जिससे कि परफेक्ट तरीके से ये चीज़ का वेट ऐड इसमें हो जाए और इससे मतलब कि फ्लेवर टेस्ट बहुत ही अच्छा आता है। आप चाहें तो ऐड करें, वरना स्किप कर सकते हैं। बटर और ऐड कर सकते हैं आप यहाँ पे। हमने चीज़ को थोड़ा सा क्रश करके ऐड कर दिया है और अब इसके बाद अच्छे से हम सारी चीज़ों को मिक्स करेंगे। चीज़ ऐड करने से क्या है ना फ्रेंड्स कि टेस्ट बहुत ही अच्छा आता है इस नाश्ते का। और अब अच्छे से देखिए इसी तरीके से आटे की तरह गूँथते हुए हमें इसका परफेक्ट डो बना करके रेडी कर लेना है। और इस चीज़ का खास ख्याल रखिएगा कि डो आपका ज़्यादा गीला ना हो, डो एकदम परफेक्ट टाइट डो बन करके रेडी हो। तो देखिए फ्रेंड्स हमने परफेक्ट तरीके से डो को लगा करके रेडी कर लिया है। इसी तरीके की कंसिस्टेंसी का डो हमें चाहिए।
जितना टाइट डो आप लगाएँगे फ्रेंड्स, उतना क्रिस्पी आपका ये नाश्ता बन करके रेडी होगा। और अब इसको देखिए इस तरीके से मिक्स करने के बाद अच्छे से और इस इस डो का हमें दो तीन पार्ट में डिवाइस कर लेना है, अच्छे से अलग कर लेना है। और इधर देखिए हमने ले लिया है चकला और इसके बाद इसकी लोइया बना लेंगे आटे की ले करके। दो तीन पार्ट मतलब अगर आप ज़्यादा मात्रा में ले रहे हैं तो ज़्यादा लोइया बनाइए, कम मात्रा में बना रहे हैं तो कम बनाइए। और देखिए अच्छे से हमने मतलब कि इस लोइया को ले लिया है और अब यहाँ पे थोड़ा सा सूखा आटा ऐड कर देंगे चकले के ऊपर। आप चाहें तो यहाँ पे चकले पे तेल भी लगा करके बना सकते हैं, बट हमने यहाँ पे देखिए सूखा आटा ही ऐड किया है। और अब इसके बाद अच्छे से बेलन से इसको बेल लेंगे ना, बहुत ज़्यादा मोटा रखना है फ्रेंड्स। देखिए इसी तरीके की कंसिस्टेंसी हमें इसकी बेल करके रेडी करनी है। इस चीज़ का खास ख्याल रखिएगा कि ना ज़्यादा मोटा रहे ना ज़्यादा पतला रहे। और अब इसके बाद यहाँ पे हम लगा देंगे इसके ऊपर ऑयल। ऑयल लगाने से क्या है फ्रेंड्स ना कि इसकी परत जो होगी नाश्ते की बहुत अच्छी तरीके से अलग अलग हो जाएगी। तो ये ऑयल लगाना ज़रूरी है। आप चाहें तो ऑयल लगाएँ या तो फिर देसी घी भी लगा सकते हैं, जो आपके पास उपलब्ध हो, जो आपके यहाँ ऑयल खाने में यूज होता हो ऑयल आप यहाँ पे लगा सकते हैं। और अब इस नाश्ते को हमें सेप देना है रोल जैसा। तो देखिए इस तरीके से छुड़ाते हुए अच्छे से हमें इसको रोल जैसा सेप दे देना है। और सेप दे देने के बाद इसको हमें दो पार्ट में काट लेना है। दो पार्ट में काट करके अब हम रख लेंगे। फिर उसके बाद इसको हमें छोटे छोटे पीसेज में बनाना ऐड करना है। तो सबसे पहले यहाँ पे थोड़ा सा सूखा आटा ऐड कर देंगे और सूखा आटा ऐड कर देने के बाद इस रोल को अच्छे से हल्के हाथों से प्रेस कर देंगे। प्रेस कर देने के बाद अब इसको हमें कट करना है और इसको हमें मतलब छोटे छोटे पीसेज में कट कर लेना है। फ्रेंड्स आप चाहें तो मतलब कि इसको किसी भी शेप में इस नाश्ते को बना सकते हैं, बट हम जिस तरीके से बना रहे हैं उसको आप एक बार ट्राई करिएगा ना, बहुत ही परफेक्ट, बहुत ही अच्छा ये नाश्ता आपका बन करके रेडी होगा। तो देखिए इस तरीके से हमने इसको अलग अलग शेप में काट करके रेडी कर लिया है। देखिए इस तरीके से रोल इसका हमने काट करके रेडी कर लिया है। और अब इसको हमें एक प्लेट में निकाल करके ऐड कर लेना है। तो सारे नाश्ते को इस तरीके से बनाते हुए कट करेंगे और कट करके फिर इसको एक प्लेट में ऐड कर लेंगे। सेम प्रोसेस के साथ और भी जो हमारा नाश्ता है उसको भी सेम प्रोसेस के साथ कट करके इसी प्लेट में ऐड कर लेंगे। और सारे नाश्ते को देखिए इस तरीके से हमने बना करके कट करके रेडी कर लिया है। कितना बेहतरीन लग रहा है देखने में फ्रेंड्स। और चलिए इसको हम फ्राई करेंगे। और फ्राई करने के लिए देखिए इधर हमने गैस की फ्लेम को ऑन करके रख दिया है और कढ़ाई में हमने ऑयल भी ऐड कर दिया है। और हमने यहाँ पे देखिए रिफाइंड ऑयल यूज किया है। आपके यहाँ जो भी ऑयल खाने में यूज होता है वो आप यूज कर सकते हैं। और अब एक एक करके इस नाश्ते को हमें इसमें ऐड करना है। कढ़ाई में एक एक करके नाश्ते को ऐड करिएगा फ्रेंड्स, जिससे कि परफेक्ट तरीके से नाश्ते इकट्ठे आप ऐड कर देंगे ना तो नाश्ते को अलटने पलटने में प्रॉब्लम होगी और अच्छे से नाश्ता पकेगा नहीं, तो इसलिए एक एक करके ऐड करिएगा और गैस की फ्लेम को मीडियम हाई करके ही इस नाश्ते को पकाइएगा।
और अभी ऐड कर देने के बाद एक साइड से हम इसको डेढ़ से दो मिनट तक पकने देंगे। और गैस की फ्लेम को यहाँ पे हम मीडियम हाई करके ही रखेंगे, जिससे कि अंदर तक हमारा ये नाश्ता क्रिस्पी बन करके रेडी हो। तो देखिए इस तरीके से हम अलट पलट करके इसको पका रहे हैं ना, सेम प्रोसेस के साथ आपको पकाना है फ्रेंड्स। अगर आपको हमारी वीडियो ज़रा भी अच्छी लगती हो तो अपने फैमिली फ्रेंड्स के साथ शेयर ज़रूर करिएगा और हमारे चैनल को सपोर्ट करिएगा। तो देखिए फ्रेंड्स, इस तरीके से हमने अलट पलट करके इस नाश्ते को पकाया देखने में कितना क्रिस्पी लग रहा है ना, बहुत बेहतरीन तरीके से ये नाश्ता हमारा पक चुका है। और सेम प्रोसेस के साथ हम फिर से ऐड कर देंगे कढ़ाई में नाश्ते को और इससे इसको अलट पलट करके पका लेंगे, जिससे कि बहुत ही परफेक्ट तरीके से हमारा ये नाश्ता बन करके रेडी होगा। और पकाते वक्त मतलब कि आप जब कढ़ाई में ऐड करिए इस नाश्ते को तो तुरंत अलटना पलटना मत शुरू करिएगा, थोड़ी देर इसको एक साइड से पकने दीजिएगा, उसके बाद ही इसको पलटना शुरू करिएगा। तो आपका नाश्ता अच्छे से पकेगा भी और टूटेगा भी नहीं पकने में। तो इस चीज़ का खास ख्याल रखिएगा। तो देखिए फ्रेंड्स, इसी तरीके से हम अलट पलट करके इस नाश्ते को पका रहे हैं। और फ्रेंड्स, आपको, आप एक कमेंट करके ज़रूर बताया करिए कि आपको हमारी वीडियो कैसी लगती है। और वीडियो को बगैर स्किप किए हुए देखिएगा। तो देखिए फ्रेंड्स, सेम प्रोसेस के साथ हमने इसको भी पका लिया है और सारे नाश्ते को इसी तरीके से बना करके हम रेडी कर लेंगे। कितना बेहतरीन लग रहा है ना फ्रेंड्स ये नाश्ता देखने में, बहुत ही क्रिस्पी बन करके रेडी हुआ है। तो आप भी इस नाश्ते को एक बार बना करके ट्राई ज़रूर करिएगा। और आपको हमारा वीडियो कैसा लगा कमेंट करके बताइएगा। और अगर हमारे चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ हमारे चैनल को सब्सक्राइब भी कर लीजिएगा। और आप हमारी वीडियो कहाँ से देख रहे हैं अपने कमेंट में ये ज़रूर बताइएगा। फ्रेंड्स, आपके सपोर्ट से हमें और भी अच्छा करने का हिम्मत मिलती है, तो आप एक कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। बहुत ही क्रिस्पी ये नाश्ता बनकर के रेडी होता है। इस नाश्ते को आप बना करके कहीं मतलब कि अगर सफ़र पे जा रहे हैं तो ले करके जा सकते हैं, बच्चों को लंच बॉक्स में भी दे सकते हैं या तो फिर घर पे स्टोर करके बना करके रख सकते हैं। तो चलिए आगे एक और नए वीडियो में मिलेंगे, तब तक के लिए राधे राधे, thanks for watching.